ग्रेटर नोएडा में बसे एक छोटे से गांव सुनपुरा में सन 2016 से संचालित है संस्थानम अभय दानम, एक ऐसी संस्था जिसमें मूक प्राणी एवं असहाय पशु पक्षियों के पालन पोषण से लेकर चिकित्सा तक की उत्तम व्यवस्था की जाती है। संस्था में उपस्थित चिकित्सक एवं अन्य सदस्य दिल्ली एनसीआर एवं अनेक क्षेत्रों से 24 घंटे असहाय पशु पक्षियों का रेस्क्यू कर जीवन दान देने का नेक कार्य कर रहे हैं। संस्था में ज्ञान दानम गुरुकुल भी चलाया जा रहा है, जहां छोटे बच्चों को लौकिक शिक्षा के साथ जैन धर्म एवं जीवन उपयोगी संस्कार भी दिए जा रहे हैं। शिक्षा ही नहीं बल्कि बच्चों के रहने एवं खाने की भी निःशुल्क व्यवस्था की जाती है। इनके साथ ही संस्थान में औषधानम आयुर्वेदिक एवं प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र में चिकित्सकों के परामर्श से लोगों का उपचार निःशुल्क किया जाता है। संस्था में हथकरघा एवं हस्तशिल्प प्रशिक्षण केंद्र भी संचालित है, जिसमें युवाओं को विभिन्न कलाओं का निःशुल्क प्रशिक्षण प्रदान किया जा रहा है। सन 2017 में इस परिसर में श्री दिगंबर जैन मंदिर की स्थापना भी की गई, जहां अरिहंतगिरी तमिलनाडु से लाई गई मूलनायक भगवान शांतिनाथ की मनोहारी प्रतिमा लगभग 500 वर्ष प्राचीन है। प्रतिमा इतनी निराली है कि हर कोई इन पर मोहित हो जाता है। मंदिर जी में प्रतिदिन प्रभु का अभिषेक, शांति धारा एवं पूजन होता है। वर्तमान में पशुजन्य दुग्ध पदार्थ क्रूरता मुक्त न होने के कारण यहाँ अभिषेक हेतु वनस्पतिजन्य विकल्पों जैसे कि नारियल जल, पुष्प एवं फलों के रसों का प्रयोग किया जाता है। क्षेत्र पर हस्तलिखित पांडुलिपि संग्रहालय, जैन वीगन ऑर्गेनिक भोजनालय, गुरुकुल निर्माण का कार्य निरंतर चल रहा है। यदि आप भी ऐसे मनमोहक स्थान संस्थानम अभयदानम के किसी भी कार्य एवं क्षेत्र में सहयोग देना चाहते हैं तो संपर्क करें nine eight six eight three five six nine four six, nine three two nine three double two zero four zero. आचार्य श्री उमा स्वामी विरचित Tattvartha Sutra Pathshala. मंगल आशीर्वाद परम पूज्य आचार्य श्री 108 श्रुत सागर जी महाराज, परम पूज्य आचार्य श्री 108 प्रमुख सागर जी महाराज। प्रेरणा स्रोत परम पूज्य मुनि श्री 108 प्रणम्य सागर जी महाराज एवं परम पूज्य पाठशाला प्रणेता मुनि श्री 108 अनुमान सागर जी महाराज। नमन करता स्वर्गीय श्री उमाशंकर जैन गाजियाबाद वाले।
जय बोलिए Mahaveer Bhagwan की जय। बोलिए अनंतानंत सिद्ध परमेष्टि भगवानों की जय। बोलिए आचार्य भगवान श्री उमा स्वामी जी महाराज की जय। बोलिए तत्वार्थ सूत्र ग्रंथ की जय बोलिए चारित्र चक्रवर्ती श्री शांति सागर जी महाराज की जय। बोलिए आचार्य गुरुवर श्री विद्यानंद जी मुनिराज की जय। बोलिए सभी अनंत अनंत परमेष्टि भगवानों की। और उसके बाद हम लोग यहाँ पर तत्वार्थ सूत्र का स्वाध्याय कर रहे हैं। आप सभी को जय जिनेन्द्र, जय दुजड़ंदो। अभी तक हमने 28 कक्षाएं सकुशल संपन्न कर ली हैं। तत्वार्थ सूत्र के दूसरा अध्याय का हमारा स्वाध्याय चल रहा है। आज आपकी 29वीं कक्षा है। लगभग एक माह से क्लासेस चल रही हैं। अब तक हमने कल तक की कक्षा में दूसरे अध्याय के 28 सूत्र कंप्लीट कर लिए हैं। आज आगे के सूत्र करेंगे। प्रतिदिन की भांति नया सूत्र प्रारंभ करने से पहले हम लोग मंगलाचरण करेंगे और अब तक जो 28 सूत्र किए हैं उनको याद करने का भी प्रयास साथ-साथ मिलके करेंगे। सभी लोग हाथ जोड़ करके मंगलाचरण करेंगे और फिर आगे के सूत्रों का वाचन साथ-साथ करेंगे। मोक्ष मार्गस्य नेतारं भेतारं कर्म भूभृतां ज्ञातारं विश्वतत्त्वानां वंदे तद्गुणलब्धये, वंदे तद्गुणलब्धये, वंदे तद्गुणलब्धये। अब दूसरे अध्याय का पहले सूत्र तक से प्रारंभ करके 28 सूत्र हम याद करने का प्रयास करेंगे। औपशमिक छायकौ भावौ मिश्रस्य जीवस्य स्वतत्त्वमौदयिक पारिणामिकौ च द्विनवाष्टादशैकविंशति त्रिभेदा यथाक्रमम् सम्यक्त चारित्रे ज्ञान दर्शन दान लाभ भोगोपभोग वीर्याणि च ज्ञानाज्ञान दर्शन लब्धैश्चतुस्त्री त्रिपंच भेदा सम्यक्त चारित्र संयमा संयमाश्च। गति कषाय लिंग मिथ्या दर्शना ज्ञाना संयता सिद्ध लेश्याश्चतुश्चतुस्त्रयै कै कै कैक षड् भेदा। जीव भव्या भव्यत्वानि च उपयोगो लक्षणं सद्विधो अष्ट चतुर्भेदः संसारिणो मुक्ताश्च समनस्का मनस्का संसारिणस्त्रस स्थावरा पृथ्व्यप्तेजो वायु वनस्पतयः स्थावरा द्वीन्द्रिया अदे स्त्रसा पंचेन्द्रियाणि द्विविधानि निवृत्त्युपकरणे द्रव्येन्द्रियम् लब्ध्युपयोगो भावेन्द्रियम स्पर्शन रसन घ्राण चक्षु श्रोत्राणि स्पर्श रस गंध वर्ण शब्दाश तदर्था वन श्रुतम इंद्रियस्य वनस्पत्यन्तानामेकम् क्रमी पिपीलिका भ्रमर मनुष्यादीनामिमेक वृद्धानि संगिनः समनस्का विग्रह गतौ कर्म योगः अनुश्रेणी गतिः अविग्रहा जीवस्य विग्रहवती च संसारिणः प्राक चतुर्भ्यः। इस प्रकार से हमने अभी तक 28 सूत्र किए। सूत्रों को समझने के बाद में आप जब भी तत्वार्थ सूत्र का मात्र सूत्र सूत्र संस्कृत भाषा में वाचन करेंगे तो आपको पहले से ज़्यादा जब आप वाचन किया करते होंगे और अच्छे से प्रत्येक सूत्र पे जब आप ध्यान देंगे तो आपको कुछ ना कुछ जो उसके बारे में जो व्याख्या आपने करी है, जो आपने इतनी सारी कक्षाएं करके समझा है, तो अवश्य ही आपको प्रतिदिन सूत्र मात्र से सारी बातें ध्यान में आ जाएंगी। तो इसलिए सूत्रों का अर्थ समझना बहुत ज़रूरी है। तभी उसके बाद जब हम सूत्र का वाचन करते हैं तो आपका बहुत अच्छा ज्ञान का क्षय उपशम होता है और आपको चीज़ें सूत्र बहुत जल्दी अच्छे से याद होते हैं उसके बाद, जब उसका अर्थ आपको पहले से पता होता है। 28 सूत्र हमने अब तक किए थे। कल की कक्षा में जो हमने किया था जल्दी जल्दी से उसको रिवाइज करने का प्रयास करते हैं, उसके बाद आगे के सूत्र लेते हैं। 25वां सूत्र था विग्रह गतौ कर्म योगः। विग्रह गति में कर्म योग होता है, मतलब जो विग्रह गति होती है यानी कि एक जीव का एक योनि से एक गति से मरण होकर दूसरी गति में जन्म होता है, तो उस जो बीच की अवस्था है यानी कि मनुष्य गति से जीव का मरण हुआ, उसको मान लीजिए तिर्यंच गति में जाना है या तिर्यंच गति से मरण हुआ और उन्नति होकर मनुष्य गति में आना है, तो एक शरीर को छोड़ दिया जब मरण हुआ, दूसरे शरीर को प्राप्त किया, तो जितनी देर उस बीच में लगी तो उसको विग्रह गति बोला गया। ये बहुत ही सूक्ष्म समय की होती है, इसमें बहुत कम समय लगता है, एक सेकंड का भी असंख्यातवां <coughs> भाग लगता।
उस गति के दो भाग हमने किए थे, एक अवग्रह गति और एक विग्रहवती गति। जब इस गति में जीव जाता है तो कल पढ़ा था हमने कि जैसे ग्राफ का कागज होता है वैसे ही अनुश्रेणी गति होती है, यानी कि श्रेणी के अनुसार जीव की आत्मा का गमन होगा और आत्मा के साथ साथ में क्या जाएगा, कर्म योग, यानी कि कार्मण शरीर उसका जाएगा। छोटे से छोटा जीव हो, चाहे एक इंद्रिय वायु का एक जीव ही क्यों ना हो, जल का एक जीव ही क्यों ना हो, वहां से भी उसका अगर मरण होगा। एक इंद्रिय जीव हमने बताया था, वायु का एक, जल का एक, पृथ्वी का एक इत्यादि जो हैं, इतने सूक्ष्म हैं कि बाधा रहित हैं कि यहां दीवार से भी उन्हें निकलना होगा तो ये भी नहीं उसको रोक सकती, पृथ्वी से उसे क्रॉस करके जाना होगा तो आर पार चला जाएगा, इतना सूक्ष्म है। अब देखिए, इतना सूक्ष्म होने के बाद भी उसके अंदर कार्मण शरीर विद्यमान है, स्पर्शन इंद्रिय विद्यमान है और आत्मा तो है ही, <laughs> और उसके ऊपर क्या विद्यमान है, स्पर्शन शरीर रूपी औदारिक शरीर। तो ये सारे शरीर उस छोटे से एक इंद्रिय में हैं जो हमें चक्षु इंद्रिय से दिखाई नहीं दे रहे, परंतु हैं। अब क्या कह रहे हैं, उस सूक्ष्म जीव का, उस एक इंद्रिय का मरण हुआ तो क्या क्या रह गया, उसकी भी जो स्पर्शन इंद्रिय थी, क्या क्या था, आत्मा थी उसके अंदर, कार्मण शरीर था, उसके ऊपर एक शरीर जो दिखाई देता है उसको औदारिक शरीर बोलते हैं, आगे के सूत्रों में आएगा। तो उस औदारिक शरीर में ही ये सारी पांचों इंद्रियां होती हैं। तो जो स्पर्शन इंद्रिय है उस एक इंद्रिय में वो भी थी, वो भी यहीं छोड़ गया, दिखाई नहीं दे रही हमें। और साथ में क्या आ गया उसके, आत्मा गई और कर्म योगा। उस बेचारे सूक्ष्म जीव के भी कुछ कर्म थे बिना मन के होते हुए भी, जो उसने निमित्त मात्र से उसके कुछ कर्म बने, जिसकी वजह से उसे आगे की योनियों में जन्म मिला। हो सकता है दोबारा से एक इंद्रिय पर्याय मिल गई, वायु का एक से मरण हुआ, जल का एक में उत्पन्न हो गया, तो वायु का एक की जो स्पर्शन इंद्रिय थी उसे वहीं छोड़ाएगा, और जल का एक की जो स्पर्शन इंद्रिय है, जल जिसकी काया है, ऐसी जो स्पर्शन इंद्रिय है, यानी कि जल ही उसका शरीर है, वहां उसको ग्रहण कर लेगा। तो जो बीच की अवस्था है, इधर से मरण और उधर जन्म, उस अवस्था को विग्रह गति बोला जाता है। तो आप इससे कम से कम ये जरूर समझिए कि बहुत सारे मनुष्य लोग ऐसे होते हैं, आपको भी प्रतिदिन मिलते होंगे, हमें भी मिलते हैं, कि जैसे मच्छर इत्यादि हो गए तो बैठे बैठे क्या कर रहे हैं, खाली पीली फटाक मार दिया, चींटी देखी मार दिया। जबकि स्वयं को शाकाहारी बोलते हैं, बहुत अहिंसा प्रेमी बोलते हैं, लेकिन एक स्वभाव बन जाता है कि कहीं भी मच्छर मक्खी कुछ भी देखे उनके लिए मारने के लिए यंत्र लगा लिए घरों में, है ना, कि इससे मच्छर मरेंगे। और वो हिट वगैरह आते हैं कॉकरोच मारने के, मच्छर मक्खी मारने के, चूहे मारने की दवाइयाँ आती हैं, और बैठे बैठे मच्छरों को बेफिजूल में मारते हैं। रैकेट आने लग गए हैं कि आपने इलेक्ट्रिसिटी में लगाया और उससे मच्छर जल के मर रहे हैं। तो गंभीर पाप आप लोग कर रहे हैं जाने अनजाने में। यदि किसी को भी आप देखते हैं जो मच्छर, चींटी, मक्खी, कॉकरोच, चूहे, इस प्रकार के खटमल कीट पतंगे, है ना, बिना आवश्यकता के भी उनको इतनी बुरी अगर आप मौत दे रहे हैं, तो आप देखिए कितने कितने सूक्ष्म जीव हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं और अनंत हैं, भरे पड़े हैं। वहां से निकल निकल के वो जीव मच्छर की पर्याय चार इंद्रिय तक पहुंचा था, एक इंद्रिय से लेके, और चार इंद्रिय के बाद वो आगे चल के पंचेंद्रिय भी बन सकता था, मनुष्य भी बन सकता था, मोक्ष भी प्राप्त कर सकता था, और उसको हमने मार दिया। कितने सारे जीव हम अनजाने में मार देते हैं। कभी बहुत ज्यादा आवश्यकता है गृहस्थ रूप में तो थोड़े बहुत जीवों की हिंसा अनजाने में अगर हो जाए तो दोष कम लगता है, लेकिन जान के अगर मारा जाए तो आप देखिए विग्रह गति आप पढ़ रहे हैं, अनुश्रेणी गति आप पढ़ रहे हैं, तो कम से कम आप उस हिंसा से बचने का प्रयास अवश्य कीजिए। अनर्थ दंड व्रत एक आएगा आगे, यानी कि बिना प्रयोजन के बिल्कुल भी हिंसा मत कीजिए। अनजाने में गलती से हो जाए तो उसके लिए जिन भगवान से मन वचन काय से प्रार्थना कीजिए कि हमसे अनजाने में हो गई, हमारे सभी पाप मिथ्या हो, हमें क्षमा करें जो हमने इस मनुष्य भव में जो पाप किए, जो ऐसे ऐसे जीवों की हिंसा करी। तो क्यों ये सारी चीज बता रहे हैं? जब आप ये समझेंगे कि कैसे कैसे गतियां होती हैं तो आपके ज्ञान में आएगा। जब इतना डीपली आचार्य महाराज ने बताया है कि विग्रह गति क्या होती है, कितना कम समय लगता है, तो ये तो अवश्य जान लीजिए कि आत्मा होती है, उसका मरण होता है और इतनी सारी योनियों में उसका बार बार पुनः जन्म मरण होता रहता है। एक आत्मा एक जन्म से मरकर दूसरे जन्म में उत्पन्न होती है। तो आचार्य गुरुवर श्री दौलत राम जी जो पंडित जी थे, उन्होंने छह डाला में बताया, इतने ज्ञानी थे शास्त्रों के ज्ञान से कि सूक्ष्म जीव जो होते हैं, जितनी देर में हमने सांस ली, एक बार सांस उच्छ्वास ली, उसमें उनका अठारह बार जन्म मरण हो जाता है। तो कितना कष्ट है उस एक इंद्रिय पर्याय में, और वहां से निकल के हम लोग मनुष्य योनि में पहुंचे हैं। तो हमने अवश्य ही बहुत पिछले भवों में पुण्य कर्म किए होंगे, ऐसे ऐसे हमारे निमित्त बने होंगे जिसकी वजह से आज हम यहाँ तक पहुंचे हैं। तो हमें उन सारे पूर्व कर्मों को भूलना नहीं है और उनको हमें पाप में परिणत नहीं करना है। अब हमें और आगे क्या करना है, हमें पुण्य का आश्रय बढ़ाना है और धीरे धीरे ऐसी भावना भानी है कि एक समय ऐसा आए कि हमारी जो विग्रहवती गति बार बार चल रही है, जो संसारी जीवों की गति है, वहां से हमारी कौन सी गति बने, अविग्रह गति बने, जो मुक्त जीवों की गति है, और यहाँ से जल्दी से हम इन चतुर्गतियों के दुख से निकल जाएं। तो ये सारी बात आपको बताना जरूरी समझा हमने अनुश्रेणी गति में।
प्राकृतिक वातावरण में स्थित है। यहाँ बहुत सुंदर हसमुख प्रतिमा है नेमिनाथ भगवान की, मुनीश्वर भगवान की, की दर्शन करके मन प्रफुल्लित हो जाता है। यहाँ पे गौशाला चल रही है, पशु पक्षियों के लिए प्राकृतिक वातावरण है और खाने की भी यहाँ उत्तम व्यवस्था है। बहुत ही अच्छा लगा, बार बार आने का मन कर रहा है। तीर्थंकर लेनी आना चाहिए, सभी जैन बंधु यहाँ पधारे और दर्शन करके अपने आप को कृतार्थ माने, धन्य माने।
नदी के अंदर से ये प्रतिमा निकली है, ये पूरा मंदिर नदी में से निकला है। आप सभी को यहाँ के दर्शन करने चाहिए और जरूर से आना चाहिए।
यहाँ पे गौशाला और हथकरघा का काम भी चलता है और बहुत ही अतिशयकारी प्रतिमा है, बहुत ही सुंदर, जिसको देखते ही मन ऐसा करता है कि बार बार यहाँ मंदिर आए और बार बार दर्शन करें।
प्रतिमा इतनी अतिशयशाली है कि दोबारा वापस मंदिर फिर दर्शन करने आए हम लोग।
आचार्य श्री उमा स्वामी विरचित Tattvartha Sutra Pathshala. मंगल आशीर्वाद परम पूज्य आचार्य श्री 108 श्रुत सागर जी महाराज, परम पूज्य आचार्य श्री 108 प्रमुख सागर जी महाराज। प्रेरणा स्रोत परम पूज्य मुनि श्री 108 प्रणम्य सागर जी महाराज एवं परम पूज्य पाठशाला प्रणेता मुनि श्री 108 अनुमान सागर जी महाराज। नमन करता स्वर्गीय श्री उमाशंकर जैन गाजियाबाद वाले। प्रायोजक ज्ञानदानम गुरुकुल।